हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का YouTube channel Saurabh sir mathematics में। इस वीडियो के माध्यम से जो भी पोल्स लगाए गए हैं उन सभी के रिजल्ट्स आप तक पहुंचाए जाते हैं। और यदि आप UP TET, C TET, super TET, railway, NTPC, SSC GD, SSC SI आदि एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो में पांच विषय से क्वेश्चंस लिए जाते हैं और उन क्वेश्चंस को लिया जाता है जो एग्जाम्स में आने की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो यह क्वेश्चंस आपके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो वीडियो को पूरा देखा करें, स्किप ना किया करें। पोल्स लगाते समय पोल्स को लाइक ज़रूर कर दिया करें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता रहे और आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को लाकर हम बताते रहें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पोल्स के रिजल्ट्स। तो पोल्स के रिजल्ट्स में देखते हैं आज का पोल, यानी कि चार दिन पहले का पोल है, आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो आयरन जो वर्ड है वह गोल्फ खेल से संबंधित है। 82% वोट्स मिले हैं इसको, तो यह आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट आता है ग्रेट डिविडिंग डिविडिंग रेंज किस महाद्वीप की प्रमुख पर्वत श्रृंखला है? तो ग्रेट डिविडिंग रेंज जो है वह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की प्रमुख पर्वत श्रृंखला है। ये इसको 11% वोट्स मिले हैं और यहाँ सबसे अधिक वोट्स मिले हैं 79%, जो कि गलत है। तो ग्रेट डिविडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की पर्वत श्रृंखला है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से किसे मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है? तो मृतकों का टीला आप जानते हैं, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। नाइन रूप क्या है, यानी प्योर वाटर का जो रूप है वह क्या है? तो यहाँ ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है, वर्षा का जल। 85% वोट्स मिले हैं यहाँ पर और ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है पश्चिम बंगाल की लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो पश्चिम बंगाल की लगातार जो तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी है वो ममता बनर्जी बनी है। यहाँ करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, 94% वोट्स के साथ। यह करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट है आपका भारत की बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में एनईएफटी का पूर्ण रूप क्या है? तो भारतीय बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में जो एनईएफटी का पूर्ण रूप है, यहाँ पे करेक्ट आंसर को 82% वोट्स मिले हैं, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। यह आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आता है ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी है। तो ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी जो नदी है, यहाँ पर ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मुर्रे जो नदी है ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोहनजोदड़ो की खुदाई किस वर्ष की गई थी? तो जो मोहनजोदड़ो की जो खुदाई की गई थी वह 1922, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 19% वोट्स मिले हैं और यहाँ पर 1928 के लिए यानी ऑप्शन सी के लिए 70 परसेंट वोट्स मिले हैं, जो कि आपका आंसर गलत है। नेक्स्ट आता है हाइजीन विज्ञान किससे संबंधित है? तो हाइजीन जो science है यहाँ पर आपके द्वारा लगाया गया है पोल 81 परसेंट वोट्स के साथ में स्वास्थ्य से। तो स्वास्थ्य से संबंधित हाइजीन विज्ञान नहीं है। हाइजीन विज्ञान का संबंध है ऑप्शन सी स्वच्छता से। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, सरकार ने ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के आयात पर आईजीएसटी को 28 प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो यहाँ पर आपके द्वारा लगाया गया है 82 परसेंट वोट्स मिले हैं 8 परसेंट के लिए, लेकिन इसका करेक्ट आंसर यह बिल्कुल नहीं है। इसका करेक्ट आंसर आपका है ऑप्शन सी 12 परसेंट। तो 12 परसेंट कर दिया गया है 28 परसेंट आई को घटाकर। नेक्स्ट आता है अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन लगाया है 1943, 1943, और यहाँ करेक्ट आंसर है आपका, ये आपका गलत आंसर है ऑप्शन ए। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 1945। 1945 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे बड़ा नगर है वह सिडनी है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, जो कि सबसे बड़ा नगर नहीं है, ये आप ध्यान रखिए। नेक्स्ट आता है बहाई संप्रदाय कहाँ जन्मा था? तो जो बहाई संप्रदाय जन्मा था एकदम करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका, ईरान में जम जन्मा था बहाई संप्रदाय। 79 परसेंट वोट्स के साथ करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है लार की प्रकृति होती है। तो लार की प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय, उदासीन, क्षारीय, इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है यहाँ पर, लार की अम्लीय प्रकृति होती है। नेक्स्ट आता है चौथी बार पुदुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की? तो चौथी बार जो पुदुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ भी हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। तो chemical formula plaster of Paris का जो है वह 91 परसेंट वोट्स के साथ ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, C S O four point half H two O.
नेक्स्ट आता है, विश्व में ऊन का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में विश्व का सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट आता है, निम्न में से कौन सा पर्व मोहम्मद साहब के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो यहाँ सबसे अधिक वोट्स मिले हैं 79% ईद उल जुहा के लिए, लेकिन करेक्ट आंसर यह आपका बिल्कुल नहीं है। 15% वोट्स के साथ ईद ए मिलाद उन नबी के लिए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। तो मोहम्मद साहब के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाने वाला ईद ए मिलाद उन नबी है। नेक्स्ट आता है आपका, किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दबाव बढ़ जाता है? तो यहाँ जो एड्रेनल जो हार्मोन है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 85% वोट्स के साथ। तो एड्रेनल हार्मोन के द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दबाव बढ़ जाता है, यानी ब्लड प्रेशर। आगे आपका क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य के वन विभाग ने चिड़ियाघर के रखवालों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य किया है? तो यहाँ करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा, उत्तराखंड। उत्तराखंड के चिड़ियाघर के रखवालों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य किया गया है और यह आरटीपीसीआर जो टेस्ट है ये कोविड नाइन्टीन की टेस्ट है। नेक्स्ट आपका यह थे आज के, आज तक के कुल पोल्स जिनके रिजल्ट आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से भेजे जाते हैं। आपको फिर से बता दिया जाए, यदि आप UP TET, C TET, super TET, NTPC, SSC GD, SSC SI, BEd entrance exam आदि की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चैनल पर यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में आए बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और पोल्स को लगाते समय आप पोल्स को लाइक ज़रूर कर दिया करें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर रहिए, सुरक्षित रहिए और दूरी बनाकर रहिए।